साहब आज सताई दिसंबर नू पंजाब काबीना दी बैठक जेड़ी है वो आज मुनकत कीती गई कोई लंबा चोड़ा आज एजेंडा नहीं सी सिर्फ तिन एजेंडा आइटम्स ते डिसकेशन होई है एक ताँ पंजाब दे विच्चे जिन्यावी गैर कानूनी कॉलनीज है गया जड़ी ऑनाथ ऑथराइज डिवेलप्मेंट है इन गैर कानूनी कॉलनीज नू ओडिनेंस दे जरिये या पॉलसी दे जरिये इनू रेगुलराइज कीता जावे इदे लिए एक कैबिनेट ने सब कमेटी दा जिगठन कीता है आइडिया ये है कि पंजाब दे जड़े शेर है इस साफ ते सुन्दर होन सड़का जड़िया है ओं मुनासिब तरीके ना चौड़िया होन आइडिया ये भी है कि तो बात गैर कनूनी जड़ी कॉलनाइजेशन है ओं हमेशा हमेशा लिए खतम ह हो जे ऑथराइजड कॉलनी सिर्फ पंजाब दे विचाण और जड़िया ये छे साथ अजार आनाथराइजड ऐस वड़े पईया है जड़िया अप्लिकेशन गवर्मेंट को ले पेंडिंग पईया है और ये ना होवे कि ये जड़े अप्लिकेंट्स है इना नू बेनिफि अला गया है इस वड़े गहर हाजर है उते सिर्फ रेजिडेंट वेलफेर असोसियेशन है इस सारियां गल्ला नू मद्याजन नजर रखते होए कैबिनिट ने अज फैसला लेा कि इक मीने दे विच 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 सब कमेटी कैबिनिट दी जड़ी बनी है ओ आवदा फैसला दे कि अगे तो पंजाब सरकार्दा की रद्यामल होना चाहिए और जड़ियां गैर का अनुजे रेगुलराइज करना है ते इनन ते किना डिवेलफ्मेंट चार्जेज वगरा वगरा एकने लगने चाहिए और किस तरीक किना होना चाहिए सब तो जड़ा एहम फैसला हो आ इन लेक्चरर जड़े सी ओ एड-hoc काम कर रहे सी उनना दिया सर्विसेज रेगुलराइज कितियां गी है कुछ उनना कोड़े कोड़ दा ओर्डर सी उननों इंप्लिमेंट करने दी कोशिश है एक लड़का जड़ा की शूटिंग चैंपियन कोशल दे नाम तो हो पहला ना मैंनों याद आ रहा है उनने गोल्ड मेडल वगएरा शूटिंग जित्ते है उननों एस एसाई या सब इंस्पेक्टर उननों कैबिने पर्ती करना हुकम दता है अज सिर्फ तिन अजेंड़ाइटम इसी जित्ते तहीं थोड़ा स्वाल है कि इस कैबिनेट सब कमेटी दे व और तुन प्रैस्टोट आजाएगा केडे केडे हैगे तो अज ता कोई लंबा चोड़ा अजंड़ा ने सिर्फ तरह सिर्फ एग्रेटम इसे जित्ते प्रता है इस्ते जित्ते वाइड विश्वाइट जित्विए तो इस सब्सक्राइट आज जित्वाइड एग्राइट and how we can overcome it and in future Punjab is not settled with illegal colonization, how to put a permanent end to it and also the fact that since you know illegal colonies are over a period of time, they are regularized with the intention की अगे तो नही होन गया पट हमेशा एफेर आजानी है is it, is it, our hope we are not following a policy where actually we are trying to give benefit to illegal colonizer rather than the legal colonizer so this सारी चीज लो समज़न वास्ते, वाच्चन वास्ते, तोलन वास्ते, एक सब कमिटी चेडी कामिने दी बनी है और इन्हे एक मिनने ती ती दिनादे विचे अपनी रिपोर्त है तो यही स्वाल उत रहे है कि हर वारी और हर सरकार illegal colonies नो legal करके जान दी है पर एक खतम होनदा ना नहीं ले रहे हैं, तो इदा कोई मुस्तिकल हल जड़ा है कोई permanent solution या final solution नहीं है स्टैंप ड्यूटी क्यों इजाज़त सरकार ने नहीं देती है इदी रिजिस्ट्रियां दी जदोता ही कोई final solution नहीं आंदा उदोता ही illegal colonies रिजिस्ट्रियां नहीं दोता ही सब्सक्राइब कोई नहीं दोता है तो सी विछले काली सरकान नहीं दोता ही नहीं दोता है वैसा काथी सारा गोवर्मेंट को पिया है जवलकों नहीं प्लाई की ता सिला उदे बारे कोई सब तिल तिल इस final policy, final policy decision does not take place, government is not going to allow you know unauthorized colonies to be registered sir what was the point of disagreement between among the cabinet members there was no point of disagreement it is just that we want a policy which is which will last which you know where this with illegal colonization will not crop up again and again so we wanted a policy which was which will be foolproof sir are you suggested in the meeting no nothing I will suggest once I am in the subcommittee we will we will discuss this thread where you know Punjabi is प्रेश्टे नहीजरे पालसी कपड चान करागे sir on the bench it is a नहीं अपी चल्दार कार्वी कर दी ओना इस्टेप चप्रेटिया है तो माद्दार पुद्दा पोजड़ी गल्नी आपढरे श्कैते है यही और मैंनू ता क्योंकि यह भी शक है कई वरी जिदों भी कोई गवर्मेंट दी एमनिस्टी अंदी है तो लोग की कर दे जे कॉलनी जिनना ने कटी जित्थे कोई कर भी नहीं हुंदा ओ भी इल्लीगल दे विच अप्लाई कर दे कि जी मेरा लीगल कर दे ओ ओ दे जे तो क लीगल कॉलनाईजेशन खतम हुए एक कंज्यूमर जड़ा है वो दा हक है कि ओ लीगल कॉलनी दे विच्चे चंगे मतलब जड़े बंदे है जड़े की सिरकार दे कानून है चाहे रहरा दे है चाहे पापरा दे है ओस कनून दे तैद कॉलनिया बढिया हो और उथे फिर बा लोड़ी ते लोड़ान हो जड़े है और लोग जड़े है फिर अगे पिछे पाइदे रहे है और नर्क दे विच्चे हो रहे है क्योंकि यह इन्लीगल है क्योंकि उनने डिवल्पमेंट कीती नहीं हुंदी सरकोस्त कलोनिया है जड़ी है जड़ी है य क्योंकि चैए मुनिसिपल कमेटी दी हदूदे मिच्च है यह अदूद तो बाहर नहीं है जड़ी कॉलनी विड़ाउट पर्मिशन है और उन अनौतराइज मन्ने जान दाए उन ते उसके सम्दी कानूनी कारवाई हो सगए What's the exact number, sir? You said 6,000 to 7,000. कुई साठेख छे हजार कॉलनी सरकार दे त्यांच ऐस वेले इल दी गए. And there are more also? मेभी? साठे कोले इप्लेंट या एप्लिकेशन पर रेगुलरिजाएशन साठे कोले पाइड.